Hello students, welcome to Study Center with Devrishi Bhardwaj. Today's math question for you is sides of a triangle are in the ratio 12 ratio 17 ratio 25 and its perimeter is 540 centimeter. Find its area. देखो क्या कहा है क्वेश्चन में, कहा है कि हमको तीन साइड्स दे रख का रेशो दे रखा है, triangle की तीनों साइड्स का रेशो दे रखा है 12, 17 एंड 25 और perimeter कितनी है 554 है, तो हमको area फाइंड करना है। देखो अगर हमको तीनों साइड्स पता होती हैं तो हम herons formula यूज़ कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे हमको तीनों साइड्स का रेशियो पता है एंड perimeter पता है। तो अगर हमको herons formula को यूज़ करना है तो सबसे पहले हमको इन तीनों साइड्स की एक्चुअल वैल्यू फाइंड करनी होगी। तो अभी के लिए हम क्या मान लेते हैं, तीनों साइड्स की एक्चुअल वैल्यू क्या है, अभी के लिए हम ये मान लेते हैं कि तीनों साइड्स की actual value twelve x, seventeen x and twenty five x है। ठीक है, ऐसा हम कर सकते हैं, कह सकते हैं। और perimeter अगर हमारे पास 540 है तो हम कैसे सॉल्व करेंगे कि एग्जैक्ट वैल्यू क्या है। तो देखो तीनों साइड्स का सम क्या होता है, perimeter के इक्वल होता है। तो हम ऐसा ही कर सकते हैं कि जो तीनों साइड्स का सम होता है वो perimeter के इक्वल होता है। तो ट्वेल्व एक्स हमने माना, सेवनटीन एक्स माना, ट्वेंटी फाइव एक्स माना, इन तीनों का sum five hundred fifty four, fifty, five hundred forty के इक्वल रख देंगे। ठीक है, और उसके बाद x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो देखो दिखाते हैं यहाँ पे twelve x, seventeen x and twenty five x. ठीक है ना, ये हमने 540 के इक्वल रख दिया। अब यहाँ से हम x की वैल्यू फाइंड करेंगे। तीनों का सम करके कितना है, fifty four x is equal to five hundred forty. तो देखो 54 से 540 10 टाइम्स कटेगा। ठीक है ना, ये 540 होगा, ये 54 नहीं, 540। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 10 आ जाएगी। अब x की वैल्यू 10 आ गई तो फर्स्ट साइड कितनी होगी, हमने कितनी मानी थी, ट्वेल्व एक्स। तो 10 की मल्टी, x की जगह 10 रखेंगे, that means 10 से मल्टीप्लाई, तो 120 ये हो गया, 170 ये हो गया, 250, तीनों हमने फाइंड कर लिए। ठीक है, 120, 170, 250। अब तीनों साइड्स हमको पता है। अब herons formula लगाने के लिए हमको पहले क्या करना पड़ेगा, perimeter का हाफ करना पड़ेगा। तो 540 अपॉन टू करेंगे तो 270 आ गया। फार्मूला क्या होता है अंडर रूट में, S, S minus A, S minus B, S minus C. A B C क्या है, साइड्स हैं। ठीक है ना, तो सबसे पहले सेमी perimeter की वैल्यू कितनी है, 270। इसमें से फर्स्ट साइड माइनस करेंगे, that means minus कितना करेंगे, 120। फिर एस में से माइनस करेंगे 170, ये सेकंड साइड है।
ठीक है। और फिर थर्ड साइड कितनी है, 250, तो 270 में से 250 को माइनस करेंगे इस ब्रैकेट में, और नीचे देखो इनको माइनस करके लिख देंगे अंडर रूट में 270, 150, 100 एंड 20, ठीक है। अब अंडर रूट में से वैल्यूज़ को बाहर निकालेंगे तो सॉल्व करेंगे इसको, कितना आएगा, सॉल्व करेंगे तो देखो नीचे यहाँ पर फैक्टर्स कर दिए हैं, और जैसे 100 को 10 का स्क्वायर लिख दिया तो देखो 100 में से का अंडर रूट करेंगे तो कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा। अब 27 के आगे जीरो है और 115 के आगे जीरो है, तो ये भी 100 हो जाएगा, जीरो जीरो दोनों देखेंगे तो ये भी एक 10 और बाहर आ जाएगा, तो 10 और 10 दो बाहर 10 आ गए, यानी 100 तो ये बाहर आ गया। अगर 27 बचता है अंदर 15 बचता है एंड 20 बचता है, तो अब इनको देखना है इनमें से क्या बाहर आ सकता है। तो इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे इसको, इसके फैक्टर्स कर लेंगे, जो भी कॉमन पेयर है, जैसे 2 का स्क्वायर हो जाएगा, 5 का स्क्वायर, तो ये सब बाहर आ जाएंगे रूट से, और इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो 9000 सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर आ जाएगा। आई होप समझ में आया होगा ये क्वेश्चन। कुछ नहीं है, सिर्फ नीचे कैलकुलेशन है और आपको ये फार्मूला याद समझना है बस। इसके अलावा अगर रेशियो में दे रखा है तो आप पहले एक्स की वैल्यू इस तरीके से फाइंड करोगे, रेशियो को हटा के मतलब एक्चुअल वैल्यू फाइंड करोगे और फिर इस फार्मूला को यूज़ करके आंसर लाओगे। आई होप समझ में आया होगा क्वेश्चन। क्वेश्चन समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। And thanks for watching.